अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ dermacos का facial demo step by step. आज आपके साथ प्रॉपर वीडियो शेयर करूँगी कि किस तरह हमें dermacos का फेशियल जो है करना चाहिए। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने क्लाइंट का फेस अच्छे से क्लीन कर लेना है। उसके बाद आपको dermacos का फेस वॉश ले लेना है और आपको थोड़ा सा उसकी थोड़ी सी क्वांटिटी आपको हाथ में लेनी है और उससे आपको क्लाइंट का फेस वॉश करवा देना है। बहुत ज़्यादा मसाज करके, बहुत ज़्यादा टाइम दे के आपको वॉश नहीं करना है। हल्का सा आपको मसाज करना है उनके फेस पे ताकि उनके फेस पे कोई भी डस्ट हो, कुछ भी हो तो वो रिमूव हो जाए। इसके बाद आप क्या कर लेंगे, इसे आप रिमूव कर लेंगे अच्छे से और रिमूव करने के बाद आप क्या करेंगे, dermacos का क्लिनज़र लेंगे। ये dermacos का क्लिनज़र है, इसको जो है इसके कैप के अंदर जो है इसका स्पून होता है, आप उसकी मदद से क्रीम को ले सकते हो। आप फिंगर डब्बे पे नहीं डालें तो वो ज़्यादा अच्छा होता है कि उससे आपकी क्रीम में जो है वो फंगस लगने का ख़तरा होता है, तो इसीलिए आप जो है स्पून यूज़ किया करें क्रीम को निकालने के लिए। और उसके बाद जो है मैंने इनके फेस पे जो है इस तरह से लगा दिया है। फिर मैं थोड़ा सा पानी लेके इनके फेस पे मसाज करूँगी। मसाज का तरीक़ा आप लोग देख लें कि किस तरीके से मैं मसाज करूँगी। क्यों? क्योंकि मसाज हमारा इस तरह होना चाहिए कि हमारी स्किन जो है वो टाइटनिंग की तरफ जाए, ना कि हमारी स्किन लूज़ हो। फेशियल के स्टेप्स जो हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट वो ही होते हैं कि हमारे स्किन को टाइट करें। अगर हम जब गोलाई से नीचे की तरफ फेशियल करते हैं तो जब आपका रिटर्न जब आपका हाथ ऊपर आ रहा होता है तो उसमें आपको फेस पे आ, मतलब प्रेशर देके आपको ऊपर की तरफ खींचना होता है ताकि आपके फेस के जो गालों का जो चिक्स का एरिया है ये डल नहीं हो, ये ऊपर की तरफ आए। ठीक है, आपको इस तरह से ऊपर की तरफ लाके करना है। पहले आप ये समझ गए कि आपको स्किन को टाइटनिंग की तरफ लेके जाके फेशियल करना है। ठीक है, फेशियल का कोई भी स्टेप आप करें, आप कोशिश करें कि उसको ऊपर की तरफ करें। ठीक है, ऊपर की तरफ करने से आपका जो फेस है वो थोड़ा सा टाइट, मतलब स्किन आपकी बहुत जल्दी ढलेगी नहीं। ठीक है, अब आ जाते हैं कौन सा स्टेप हमें कितनी बार करना है। ठीक है, यहाँ मैं आपको बता दूं कि आपको स्टेप करना होता है तकरीबन सात बार, लेकिन अगर आपके क्लाइंट के पास इतना वो नहीं है, टाइम नहीं है, वो थोड़ा सा जल्दी आपसे वो कर रहे हैं तो आप तीन से चार बार भी कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन बेहतर यह है कि आप एक स्टेप सात बार करें अपने फेस पे, उनके सामने गिनने नहीं लग जाना, अपने दिल पे जो है वो काउंट करना शुरू कर दें कि एक दो तीन चार पाँच छः सात एंड डन। ठीक है, उसके बाद आप क्या करोगे, इसको आपको step by step अच्छे से करना है। उसके बाद मैं आपको आगे जो है प्रेशर पॉइंट्स भी बताऊंगी कि कौन से पॉइंट्स जो है वो हमारे प्रेशर के हैं। हम अक्सर जिनको इस चीज़ का नहीं पता वो गलत प्रेशर कर देते हैं, जिसकी वजह से क्लाइंट फेशियल के बाद जो है वो रिलैक्स फील नहीं करता, वो थोड़ा सा बेचैन हो जाता है, नींद नहीं आती। उसकी वजह ये होती है कि हमें सही प्रेशर पॉइंट नहीं पता होता, ठीक है। अब यहाँ पे आपके सामने मैंने जो मसाज किया है आपने देखा, उसके स्टेप्स कॉपी कर लीजिएगा, उसको याद कर लीजिएगा कि कौन से स्टेप हमें किस तरह करना है। यहाँ मैं जो है ये रिमूव कर रही हूँ, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, स्क्रब ले लेंगे dermacos का और इसके भी हम इसी तरह मसाज करेंगे, लेकिन स्क्रब को हम थोड़ा सा हल्के हाथ से करते हैं क्योंकि इसमें जो है स्क्रब में दाने होते हैं। क्रीम में जो हमारी स्किन को अगर बहुत ज़्यादा अगर हम रगड़ेंगे तो उससे हमारी स्किन डैमेज हो सकती है। तो इसीलिए हमें स्क्रब जो है हमेशा हल्के हाथ से करना है अपने क्लाइंट पे, ठीक है। यहाँ आप इसको रिमूव करने के बाद क्या करोगे, आप अच्छे से इसको रिमूव कर देना, जितना आपके फेस पे स्क्रब लगा हो। अक्सर दाने जो है वो आइज़ पे, नोज़ पे अक्सर चले जाते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको ले लेना है टोनर। टोनर जो है आपको यहाँ पे एहतियात से निकालना है क्योंकि यहाँ पे कोई पंपेट वाला टोनर नहीं है dermacos का, ये एक बॉटल है सिंपल और उसके अंदर टोनर है। बहुत ज़्यादा लिक्विड होता है टोनर तो उसे थोड़ा सा यूज़ करना मुश्किल होता है, ठीक है। आपको हाथ में थोड़ा सा लेके मल लेना है और फिर इनके फेस पे नहीं मलना, आपको इनके फेस में टैप करना है, ठीक है। आपको टोनर जो है इनके फेस पे टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद आप इनके फेस पे फिंगर से टैप करती जाएंगी ताकि इन्हें रिलैक्सिंग फ़ील होते जाए और ये रिलैक्स फील करें अपने फेशियल को। देखिए फेशियल जो है हमारे वाइटनिंग की तरफ जाने से ज़्यादा जो है वो हमारे बॉडी को रिलैक्स करने में मदद देता है, तो इसीलिए कोशिश किया करें कि क्लाइंट आपके फेशियल से बहुत रिलैक्सिंग फ़ील करे, ठीक है। अब यहाँ मैंने ब्लीच लगा ली है। ब्लीच लगाने का तरीका, ब्लीच बनाने का तरीका मैंने आपको अपने चैनल पे ऑलरेडी बता दी है कि हम किस तरह सैलून सीक्रेट वाइटनिंग ब्लीच अपने जो है घर पे कर सकते हैं। तो उसकी वीडियो जो है मेरे चैनल पे मौजूद है, जिन्होंने नहीं देखी है वो जाके वो वीडियो देख लें जो इंटरेस्टेड हैं ब्लीच में, तो वो बहुत होपफुल वीडियो है आपके लिए, बहुत इन्फॉर्मेशन वीडियो है आपके लिए। तो आप देख सकते हो ब्लीच का रिज़ल्ट इनका कितना ज़बरदस्त आया है। ब्लीच आपको जस्ट पंद्रह मिनट अपने पंद्रह कह रही हूँ सॉरी टेन से सेवन मिनट रखना होता है, इससे ज़्यादा नहीं रखते हैं, ठीक है। और यहाँ ब्लीच के बाद भी मैं उसी तरीके से टोनर यूज़ कर रही हूँ। आपको यहाँ टोनर वही टैप करके लगाना है। ब्लीच से पहले, ब्लीच के बाद इसलिए लगाते हैं ताकि कोई भी रिएक्शन हो उससे आपका फेस बचा रहे। यहाँ पे मैं ग्रे क्रीम यूज़ कर रही हूँ dermacos का। यहाँ आपको प्रेशर पॉइंट बताऊंगी, ठीक है। ये आपको नेक के नीचे के एरिया पे गोलाई से प्रेशर देके मसाज करना है और बैक पे, नेक के बैक पे आपको प्रेशर देना है, ठीक है।
यहाँ आप हर स्टेप करेंगी तीन से चार बार, ठीक है। आपको इस तरह से इनको जैसे हम मालिश करते हैं ना अपने बॉडी पे, तो इस तरह से आपको मालिश करते हुए इनके नेक पे, नेक के नीचे के एरिया पे आपको इस तरह करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको सीज़र स्टेप कर, सीज़र स्टेप के बाद यहाँ आपको सर में प्रेशर देने से पहले क्लाइंट से कंफर्म कर लेना है कि उनका बीपी हाई तो नहीं है। उसके बाद आप ये फोरहेड का स्टेप करोगे, ठीक है, वरना आप प्रेशर नहीं दोगे। इसके बाद जो है आप क्या कर लोगे, आप इसके बाद लगाओगे मास्क। आपका ये रिलैक्सिंग पॉइंट जब पूरा हो जाएगा आपको लगा लेना है मास्क। मास्क की जो टाइमिंग है वो टाइमिंग है आपकी फ़िफ़्टीन मिनट। आप क्लाइंट को लाजमी फ़िफ़्टीन मिनट दिया करें मास्क लगा के, ठीक है। ये मास्क है इनका, ठीक है। अब ये यहाँ पे इनका लगा हुआ आप लोग देख लो और उसके बाद आप इनका रिज़ल्ट चेक कर लेना, ठीक है। ये जो एरिया मैंने छोड़ा है ये इनका रेश एरिया था। अब ये इनका जो है फाइनल रिज़ल्ट है, आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा रिज़ल्ट आया है।